नमस्कार, कल्पना चोबे रेसीपी में आपका स्वागत है। आज मैं बहुती टेस्टी, कच्छे नारियल और मावा की बर्फी बना रहे हूँ। इसे बनाने के लिए फ्रेश नारियल ले लेंगे। नारियल को पहले तोड लेती हूँ। नारियल को तोड कर पानी से साफ कर लेंगे। अब इसके पीछे जो छिलका है ब्लेक कलर का, इसे एक चाकू की सहाईता से निकाल लेंगे। चाकू से बड़ी असानी से निकल जाता है। छिलका निकाल कर नारियल को फिर से एक बार पानी से साफ कर लेंगे। अब इसे बारिक ग्रेट कर लेंगे ग्रेट हो गया इसे मिक्सर की जार में थोड़ा सा और बारिक करना होगा नारियल के छोटे छोटे पीस करके भी हम मिक्सर की जार में बारिक कर सकते हैं लेकिन वो ठीक से बारिक होता नहीं है नारियल के छोटे छोटे पीस रह जाते हैं और उसे बार-बार चुनना पड़ता है नारियल को बारिक करने के लिए मिक्सर को बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है बस इतना चलाना है कि थोड़ा सा और बारिक हो जाए अगर ज़्यादा चला देंगे तो इसकी चटनी बन जाएगी मिक्सर को हमें रुक रुक कर चलाना है इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ अब एक पैन में दो से तीन बड़े चमच देशी घी डाल देती हूँ और घिसे हुए नारियल को दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे ये नारियल और मावा की बर्फी बिना घी तेल के बनती है इसलिए ये टेस्टी तो है ही और हेल्दी भी है इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे सिर्फ दो मिनट ही फ्राई करेंगे क्योंकि ज़्यादा फ्राई करने से इसका कलर चेंज हो जाएगा दो मिनिट हो गए, अब इसमें एक लिटर दूट डाल देती हूँ दूट थोड़ा कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं दूट के जगह पे मावा भी डाल सकते हैं मावा भी अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं इसे गाढ़ा होने तक चलाते रहेंगे जब तक दोध और नारियल गाढ़ा हो रहा है तब तक एक प्लेट में थोड़ा सा घी लगा कर प्लेट को थोड़ा अच्छे से चिकना कर लेती हूँ नारियल को बराबर से बारिक करने के लिए मिकसर की जार में थोड़ा थोड़ा डालेंगे और मिकसर को भी रुक रुक कर चलाएंगे मिकसर को 10 सेकेंड चलाएंगे और रुक जाएंगे और फिर जार को खोल कर नारियल को भी एक बार चला देंगे इस तरीके से नारियल को बराबर से बारिक कर लेंगे अब ये बर्फी का मिस्रन भी तयार हो गया दोध नारियल अच्छे से गाढ़ा हो गया है अब इसमें मैं चीनी डाल रही है ये 100 ग्राम चीनी है चीनी डालने के बाद भी इसे चलाते रहेंगे थोड़ा भूनने के बाद इसमें डाल देंगे मिल्क पाउडर ये भी 100 ग्राम है मिल्क पाउडर डालने के बाद 1-5 मिनट तक चलाएंगे और फिर गैस ओफ कर देंगे अब ये मिस्रन तयार हो गया है इसे प्लेट में निकाल लेती है चीनी अपने टेस्ट के हिसाफ से कम ये ज़्यादा डाल सकते हैं वैसे इतने नारियल में 100 ग्राम चीनी का मिठास एकदम परफेक्ट है इसे इस तरीके से दबा दबा कर सेट कर देंगे और आधे गंटे के लिए रख देंगे आधे गंटे हो गए अब एक चाकू से बरफी के शेफ में काट लेंगे ये नारियल और दूद की बरफी बहुत ही टेस्टी लगती है और ये बहुत ही जल्दी से बन भी जाता है अब एक चाकू या किसी चमच की सहायता से बरफी को धीरे धीरे निकाल लेंगे बहुत ही टेस्टी बरफी तयार हो गई है अब इसे एक प्लेट में सर्व कर लेती हूँ ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक सब्सक्राइब और शेयर कर देजी धन्यवाद